22 वर्षों का विश्वास, दस हजार से ज्यादा डॉक्टर्स, गोल नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट।
नमस्कार, City Post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष और मेरे साथ एक खास मेहमान हैं। जी हां, आपने इनका नाम सुना होगा, इनको आप पहचानते भी होंगे, जानते भी होंगे, रमेश कुमार शर्मा, जो पिछले विधानसभा चुनाव में विक्रम से चुनाव लड़े थे निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में और काफ़ी धूम मचाया था अपने अलग अंदाज में चुनाव प्रचार के तरीके को लेकर। अभी फिर से पाटलिपुत्रा लोकसभा सीट से अपना भाग्य आजमा रहे हैं। बड़े जुनूनी हैं और सबसे खास बात यह है कि नेवी में नौकरी कर चुके हैं, एक्स नेवी मैन हैं और फिल्म मेकर हैं, फिल्म एक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं और एक सफल कारोबारी भी हैं। इनका देश दुनिया में हर जगह कारोबार है, एनआरआई भी रह चुके हैं। तो इनका चुनाव का जो प्रचार होता है वो भी अनोखा होता है और सबसे खास बात यह है कि चुनाव हारे या जीते, ये कभी पीछे नहीं हटते, निराश और हताश नहीं होते। जुनून ऐसा है कि जीतना तो है ही, साथ ही अपने समाज को भी संगठित करना है और एक नई ताकत के रूप में उभारना है अपने समाज को। आप बताइए, आपका स्वागत है सिटी पोस्ट में।
Thank you, thank you very much.
शर्मा जी, आप चुनाव कितना बार लड़ चुके हैं अब तक?
मैं चुनाव दो बार पहले लड़ चुका हूँ और लड़ते रहूँगा, लड़ते रहूँगा, लड़ते रहूँगा, जय नारायण जी के जैसा। उन्होंने शपथ अगर लिया था इंदिरा गांधी को हराने के लिए, वो वैसे ही हमने शपथ लिया है पाटलिपुत्रा से जादवगिरी को हराने के लिए।
तो ये आप विधानसभा चुनाव भी लड़े थे और अब लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं, तो आपका मुकाबला किससे है, रामकृपाल से या MISA BHARTY से?
अभी रामकृपाल जी तो अपने कारनामों से खुद हार रहे हैं। अभी शायद आपको पता होगा भी कि वो एक टीम अभिमन्यु चला रहे हैं। वो टीम अभिमन्यु के मार्फत वो अपने बेटे को विक्रम क्षेत्र से एमएलए के लिए वो प्रमोट करना चाह रहे हैं। जहाँ जहाँ जो जादव कम्युनिटी के लोग हैं वहाँ वो खुद जाते हैं और जहाँ जो भूमिहार ब्राह्मण और और लोगों के जैसे कम्युनिटी वाले हैं वो वहाँ पे अपने बेटे को भेजते हैं कि जाके एक तीर में दो शिकार करें, एक उनका भी काम करें और वो अपने बेटे को वहाँ पे प्रोजेक्ट कर रहे हैं वहाँ। तो इस तरीके से सभी नाराज़ हैं। तो रामकृपाल यादव तो हंड्रेड परसेंट हार ही रहे हैं, उसमें तो कोई शक है नहीं। यहाँ जितने जो नाराज़ मतदाता हैं वो सभी नोटा की तरफ जा रहे थे और वहाँ आरजेडी की तरफ भी रुझान उनका नहीं था, क्योंकि आरजेडी ने भी जो कारनामे यहाँ किया है उनके मन मस्तिष्क से भी निकला नहीं है, भरा हुआ है वहाँ पे।
विक्रम पाली में मैंने भी सर्वे किया है और वहाँ वाकई नोटा की बात ज़्यादा लोग कर रहे हैं। आखिर क्यों कर रहे हैं और उसको कैसे रोकेंगे आप?
मेरे आने के बाद जो लोगों को विकल्प का एक आ, आवश्यकता था वो अरमान पूरा हो गया है और जो जितने नोटा में जाने वाले थे वो सभी वो आ करके हमारे पक्ष में वोट देने के लिए अपना सहमति दिए हैं। यहाँ चौदह मुखिया अलग अलग कंस्टिट्यूएंसी से अलग अलग ग्राम पंचायत से हमें अप्रोच किए हैं कि वो अपने तौर तरीके से अपने पूरे पंचायत में जन से, मन से, धन से, तन से, सब जगह से वो मीटिंग आयोजन करेंगे। हमें एक घंटा वहाँ पे जा कर के उनका अपना विचार वहाँ उनके सामने रखना है और सब के सब वो जो वोटर जो ग्राम पंचायत के हैं, जिसमें से यूपीए के भी हैं और एनडीए के भी हैं, उस सब के सब वोट हमारे तरफ आना शुरू कर दिया है और तेईस तारीख को एक रिजल्ट सामने आ जाएगा कि ये दोनों का इमारत जो बना के रखा हुए हैं, रखा हुआ है, वो धराशायी हो जाएगा।
नहीं तो आपके चुनाव मैदान में होने से मुझे लगता है कि कहीं महागठबंधन के उम्मीदवार MISA BHARTY को ही फायदा होगा।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। MISA BHARTY का जो गृह युद्ध जो चल रहा है वो उसको डुबा देगा, उसको फ़ायदा जो होने वाला था वो होगा नहीं। आज ऐसा हुआ कि जादव एक जादव से झगड़ा कर रहा है, एक बहन या भाई के हाथों में कलाई में राखी बांधना चाहिए था और रखिया के भाई बंधन कैसे तो गाना है, रखिया के क्या नहीं, रखिया के बंधन पे भैया बचाना या कुछ इस तरीके के गान है, गाना है, वो आ, राखी न बांध करके हाथ काटने का, हाथ काटने का आ, वो पैगाम भेजता है।
हाँ, रखिए अगला आज निभाना। चलिए कोई बात नहीं, आगे बढ़िए। हाँ,
और वहाँ पे रामपुरी भी लेके चलती है शायद कि जहाँ मौका मिलेगा रामकृपाल यादव का हाथ काट ही देगा, इस तरीके का है। और जो भाई जो है, जो बहन के सर पे आशीर्वाद देना चाहिए था, वो आज लड़ाई के मैदान में उतरा हुआ है। मैं चुपचाप से पहले था कि देखते हैं कि ये क्या यहाँ पे वातावरण बन रहा है, और जब ऐसा लगा कि नहीं एक दूसरे का दुश्मन वही बने हुए हैं, तीसरा आ, अगर तीसरा जो आता है तो ये आपस में वो लड़ते रहेंगे और बकी मतदाता है इतना समझदार हो चुकी है कि वो एक क्लीन कैरेक्टर को, एक मजबूत इरादे वाले को, एक ईमानदार को, एक समाज भक्त, मानव भक्त और देशभक्त जो है वो उसको अपना सहयोग देगा, अपना मतदान दे करके और यहाँ बनाएगा।
कोई विकल्प ही नहीं है। तो आप उम्मीद रखते हैं कि आप चुनाव लड़ ही नहीं रहे, जीत भी जाएंगे?
बिल्कुल, मैं यहाँ पे आया हूँ तो चुनाव लड़ने के लिए सिर्फ नहीं आया हूँ, मैं चुनाव लड़ने के लिए मैं पहले आ चुका हूँ। अभी जो मेरा यहाँ आगमन हुआ है वो चुनाव जीतने के लिए है। और इसमें हम ये नहीं कहेंगे कि मुझे किसी ने भेजा नहीं है, मैं आया नहीं हूँ, हमें कोई गंगा मैया ने बुलाया है, वैसी बात नहीं है। हमारी अंतरात्मा, हमारी स्मिता ने मुझे भेजा है वहाँ। यहाँ पाटलिपुत्रा के धरती ने इस आ, आ, हवा हवाई में मुझे चिघार चिघार करके बुलाया है कि आप आओ। जो भी यहाँ पाटलिपुत्रा के पुत्र है, यहाँ पाटलिपुत्रा के अंदर में है, बिहार के अंदर में है या देश के अंदर में है या पूरा दुनिया के अंदर में है, जहाँ भी है तुम्हें पाटलिपुत्रा के धरती का अधिकार है अगर तुम नहीं आता है तो। तो ये सुन करके और भूपेंद्र यादव का जो अवहेलना यहाँ पे हुआ कि ये ब्राह्मण, भूमिहार, सवर्ण और हर वर्ण जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? क्या लालू यादव को वोट देंगे? उनके पास कोई विकल्प है क्या बीजेपी के सिवा? अब ये इस तरीके का अवहेलना सुनना एक बहुत बड़ा तकलीफदायक है और चुप रहना, जितना अपराध उनका है, चुप रहने वाले का अधिक अपराध उससे ज़्यादा हो जाता है।
मैंने आपका कहना है कि बीजेपी में भी ब्राह्मण इस्तेमाल किए जा रहे हैं, भूमिहार इस्तेमाल किए जा रहे हैं, उनको उनका हक नहीं मिल रहा है और अगर आप बर्दाश्त कर रहे हैं तो ये अपराध है, तो आपको लड़ना होगा अपने हक के लिए।
लड़ना होगा। इसलिए अगर हम नहीं लड़ते हैं तो हम उसका पाप का भागी हैं। और हमारा कहना है कि जलद पटल तक छिपा रवि कब तक रह सकता है, युग की अवहेलना सुरमा कब तक सह सकता है। तो यहाँ जो इस तरीके का अवहेलना हो रहा है इस युग में, इस यहाँ समाज में, उसको सहना एक बुजदिली है, कायरता है और घोर अपराध है।
अपने वोटर से, मतदाता से क्या कहना चाहेंगे, आप अपील कर सकते?
हम अपने मतदाता से, हम हर बिहार के वासियों से ये कहना चाहते हैं कि समर से से पाप का भागी न होता केवल व्याध, जो तटस्थ है समय लिखेगा उसका भी अपराध।
आपने सुन लिया, ये कह रहे हैं कि भाई आप, आपको लड़ना पड़ेगा हिंसा के खिलाफ, आपको लड़ना पड़ेगा असमानता के खिलाफ, आपको लड़ना पड़ेगा अपने हक के लिए, हुकूक के लिए। अगर आप चुपचाप बर्दाश्त करते हैं तो ये महापाप है और उस महापाप के खिलाफ ये जंग का ऐलान करने पाटलिपुत्रा के धरती पर उतरे हैं। अब देखिए, अगर आप इनकी बातों से सहमत हैं, इनके दावे में आपको दम दिखता है, आप इनको सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर अपना कमेंट लिख सकते हैं। अगर आपको पसंद आए ये वीडियो तो खूब दोस्तों के साथ शेयर करिए, क्योंकि ये पाटलिपुत्रा की धरती पर चुनाव लड़ने के लिए आ चुके हैं। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिलता रहा है, उसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।
एनएसआईटी निखारता है आपकी प्रतिभा को। NSIT, a place to imagine, invent and inspire. NSIT, Amhara, Bihta, Patna.